इस्टार्ट भारत मातक दीजे, मित्रों युवाओं आप तको पता है जो विवक्त घटना गई है इसमें हमारी देश के जवान श्रीद हुए हैं उसको लेकर और कहितर्षके डेश में मिलचा होई दफाक कशित्क गःन बाजी भी हो रहे हैं जितमें रादिति लाव लेनकी कोशिश की जा रही है और देश को ब्रितिय कर दिया जा रहा है और अपने रागी देवा आपको पुथम किया जा रहा है। मारे डाला सैनिकों को हो रही मिकल माएं। मारे गदारिये ऐसी सरदारी गले ना कुतर पा रही। आतंकी का देश नहीं जात नहीं कहे रहा। जंगी तलवार म्यान क्यों न छोड़ पा रही। तो जनता जगाएं जनता जगाएं मिल अलख भगाएं। देश द्रोही सीमा पार करें सब तयार हो। और अयर सरीखे देश द्रोही सिद्धु जैसे दुश्मनों को निपटाने हे तू क्रूर हती आ रहो। तो चालीस के बदले हो चार सव प्रतिशोध हाथ धर बैठने से कहा होने पाएगा। तो सेना को स्वतंत्र कर सुरक्षित यतनकर पिंडी और लाहर में तिरंगा लहर आएगा। तो जनता का साथ नमो दिव्य हो प्रयास जनता का साथ नमो दिव्य हो प्रयास सेहन सीलता न कायरता सिद्ध होनी चाहिए। तो पाक की ना पाक धरती को धन्य करने हित एक दो मिसायल गिराही देना चाहिए। तो मित जाय पाक हो आतंकवाद साफ शांती चैन भाई चारा बड़े प्रेम का प्रकाश हो। तो मित जाय पाक हो आतंकवाद साफ शांती चैन भाई चारा बड़े प्रेम का प्रकाश हो। तो सेना हो शशक्त हो अखंड भारत हमारा क्रांतिकारियों की पूड एक एक आस हो। तो प्रार्थना है करता पुनीत क्रांतिकारी जाग जाओ मंत्र अब तो हमारा उन्मान हो। पूसना क्या às 12 मों पॉड बत्रों। अभशक्ता है क्यात नाँगित देश का जवान बने और सेना हो। हमारे सैनिक भाई के साथ खड़ा रहे और गदारं ते और दुश्मन देश ते मिलकर निप्टें मिलकर प्रचोद लें यही हमारी सब की मनों कामा हुनी चाहिए और हमें अखंड भरत की आगे बढ़ना चाहिए वंदे मातरं भारत मता की जै